उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करने का दावा भारतीय जनता पार्टी लगातार कर रही है। वहीं बीजेपी को टक्कर देने के लिए मैदान में उत्तर प्रदेश में सपा कांग्रेस का गठबंधन है, तो वहीं बहुजन समाज पार्टी के साथ साथ कई अन्य छोटे छोटे दल भी हैं। आखिरकार यूपी की सियासत में बीजेपी इस बार कोई बड़ा खेल कर पाएगी या नहीं? इस बीच देखा जा रहा है कि high profile seat, hot seat जो हैं उन पर सभी की नजरें टिकी हुई हैं। इन्हीं में से एक सीट है सुल्तानपुर सीट, जहां से गांधी परिवार की छोटी बहू मेनका गांधी एक बार फिर से चुनावी मैदान में है। ऐसे में देखा जा रहा है कि मेनका गांधी जो एक बार फिर से सांसदी पद पर नजर आ सकती हैं यदि वह जीत हासिल कर लेती हैं। 20 साल से भाजपा में सात बार सांसद बनी है मेनका गांधी, तो क्या इस बार भी जीत हासिल कर पाएंगी या नहीं, ये सवाल तो उठ रहा है। लेकिन इस बीच देखा जा रहा है कि आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी है। आपको जानकारी दे दें कि मेनका गांधी से हाल ही में इंटरव्यू में तमाम सवाल पूछे गए। उनसे कांग्रेस नेता राहुल गांधी को लेकर भी सवाल पूछा गया। उनसे पूछा गया कि राहुल गांधी हार के डर से अमेठी से रायबरेली शिफ्ट हो गए। वह कहती हैं, मुझे नहीं मालूम, सच में मुझे नहीं पता। मुझे लगता है कि अगर आपको नेतागिरी करनी है तो हिम्मत दिखानी चाहिए। अगर आप हिम्मत नहीं दिखाते तो आप नेता नहीं, अगर आप बुजदिली दिखा रहे हैं तो आप किस बात के नेता। वहीं यहाँ पर उनसे ये भी पूछा गया कि लास्ट टाइम आप सोनिया गांधी राहुल गांधी से कब मुलाकात की? कभी नहीं, मैं उनसे नहीं मिली हूँ, मैं किशोरी लाल शर्मा को नहीं जानती हूँ, उनसे भी कभी मुलाकात नहीं की। वहीं उनसे ये भी पूछा गया कि सोनिया गांधी ने कहा कि इस बार उनका आखिरी चुनाव है, क्या आप भी आखिरी बार इलेक्शन में हैं? वह कहती हैं नहीं, ये मेरा आखिरी चुनाव नहीं है। इस तरह से वह यहाँ पर गांधी परिवार को लेकर बात रखती हुई नजर आई हैं। लेकिन आचार्य प्रमोद कृष्णम ने जो कुछ कहा कि राहुल गांधी राम मंदिर पर आए फैसले को बदलना चाहते हैं, वह कहती हैं मुझे इस बारे में कुछ नहीं मालूम, इस मामले में मुझे कुछ नहीं बोलना है। अब देखा जाए यहाँ पर साफ तौर पर मेनका गांधी ने गांधी परिवार को लेकर अपनी बात रखी है। वह कहती हैं कि पीएम मोदी गांधी परिवार और नेहरू परिवार पर हमलावर रहते हैं, आपको बुरा नहीं लगता? वह कहती हैं ये अच्छा सवाल है, लेकिन इसका जवाब मैं नहीं दे पाऊंगी। कभी-कभी अच्छा लगता है तो कभी-कभी बुरा लगता है, ये सब्जेक्ट के ऊपर डिपेंड करता है। तो फिलहाल देखा जाए मेनका गांधी ने गांधी परिवार के साथ बॉन्डिंग को लेकर, गांधी परिवार के सदस्यों के चुनाव लड़ने को लेकर कई बड़े खुलासे कर दिए हैं। अब देखना यह होगा कि आने वाले दिनों में मेनका गांधी चुनाव जीतती हुई नजर आएंगी या नहीं। फिलहाल देखा जाए पारिवारिक तल्खी, राजनीतिक तल्खी को लेकर गांधी परिवार सुर्खियों में बना ही रहता है। लेकिन अब जिस तरह से कयास तेज होते हुए नजर आए थे वरुण गांधी को लेकर कि कांग्रेस की तरफ उनका रुख होगा या फिर अन्य राजनीतिक दलों की तरफ, मेनका गांधी साफ तौर पर कहती हुई नजर आई हैं उन्हें कोई भी आइडिया नहीं है। लेकिन राहुल गांधी और सोनिया गांधी को लेकर जिस तरह से उन्होंने जवाब दिए हैं, देखना होगा कि आने वाले दिनों में गांधी परिवार के सदस्यों का क्या कुछ रिएक्शन होता है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।